हाँ जी, गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हो सब? तो आज वाली वीडियो में आपको सच बताऊं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने भी बच्चे मई में आइदर ca inter या फाइनल के एग्जाम्स देने वाले हैं, आपके bothgroups की आप अपने माइंड में प्लानिंग करके चल रहे हो, आप सिर्फ ग्रुप वन में अपीयर होना चाह रहे हो या सिर्फ ग्रुप टू की तैयारी कर रहे हो, या अभी माइंड में कहीं ना कहीं डाउट है कि क्या मैं दो ग्रुप की तैयारी कर लूं या सिर्फ एक ही ग्रुप के ऊपर फोकस करूं। सारी डिटेल्ड कैलकुलेशन आपको एक एक चीज की क्लैरिटी करेगी। और हां, सबसे बड़ी चीज, इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने आप को खुद भी डेली चैप्टर वाइज काम अलॉट कर सकते हो, और मैं भी आपको इस कैलकुलेशन के अकॉर्डिंगली जो मेरा नेक्स्ट स्टेप रहेगा नेक्स्ट वीडियो में, फिर मैं वो आपको चैप्टर वाइज काम अलॉट करके दूंगा। लेकिन पहले आपने देखना है कि आपके पास इतना टाइम अवेलेबल है, इसलिए इस वीडियो को पूरा दिल लगाकर देखना, आज आपके माइंड में पूरी क्लैरिटी होने वाली है। देखो, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो फर्स्ट कॉलम आपके सामने यहां पे चल रहा है, मैंने यहां पे लिखा हुआ है bothgroups, जो बच्चे bothgroups में अपीयर होने वाले हैं। सारी वीडियो कॉमन चलेगी, ऐसा नहीं है कि पहले bothgroups के बारे में बताऊंगा फिर ग्रुप वन ग्रुप टू, कॉमन डाटा चलेगा, ध्यान से सुनना, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। देन ग्रुप वन वाले बच्चों के लिए कॉलम है जो सिर्फ ग्रुप वन में अपीयर हो रहे हैं, उसके बाद सिर्फ जो ग्रुप टू में अपीयर होना चाह रहे हैं उनका कॉलम है। अब फर्स्ट स्टेप, मैंने टेंथ फरवरी से टाइम काउंट किया है, मतलब अगर हम टेंथ फरवरी से अपनी प्रेपरेशन को स्टार्ट करें टेंथ फरवरी से, तो मेन चीज सबसे पहले चार्ट के नीचे है, वहां पे चलते हैं। टेंथ फरवरी से ठीक है हमने स्टार्ट करना, मींस आज नाइन्थ फरवरी है, मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, कल टेंथ फरवरी है। सबसे पहले तो हमें ये देखना होता है कि हमने कितना टाइम रखना है अपने सब्जेक्ट्स को रिवाइज करने के लिए। अब चाहे वो bothgroups वाले बच्चे हैं चाहे ग्रुप वन वाले बच्चे हैं, मैंने फर्स्ट मई के बाद का टाइम छोड़ दिया है क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूं वो हमारा एग्जाम का टाइम स्टार्ट हो गया, ठीक है, फर्स्ट मई के बाद का टाइम, क्योंकि bothgroups वाले बच्चे या ग्रुप वन वाले बच्चे सबके एग्जाम एक ही टाइम पे स्टार्ट होते हैं। अब जिनके तो bothgroups हैं तो मैंने ये रखा है कि आपके आठ सब्जेक्ट हैं, कम से कम तीन तीन दिन पर सब्जेक्ट तो आपको रिवीजन को चाहिए ही होंगे। तो उस हिसाब से मैंने सेवंथ अप्रैल ऑनवर्ड्स थर्टीथ अप्रैल तक ये तीन तीन दिन का सेट है, ये मैंने आपका आठ सब्जेक्ट का मींस थ्री डेज पर सब्जेक्ट ट्वेंटी फोर डेज मैंने आपके अलॉट कर दिए कि ये तो जी हमें रिवीजन के लिए चाहिए, यहां पे तो हम कोई अपना नया काम नहीं करेंगे। इट मींस सेवंथ अप्रैल के बाद हम सिर्फ अपनी रिवीजन पर फोकस करेंगे। अब थोड़ा सा अभी bothgroups वाले का एक्सप्लेन करके फिर मैं साथ ही वन और टू पर आ रहा हूं। इट मींस सेवंथ अप्रैल के बाद हमारा रिवीजन का टाइम स्टार्ट होगा।
अब bothgroups हैं, जो भी पढ़ने का टाइम है या रिवीजन का टाइम है वो कुछ प्लस माइनस हो सकता है। तो थर्टीएथ मार्च से लेकर ये सिक्स्थ अप्रैल तक आठ दिन मैंने बीच में ग्रेस भी रखे हैं, आप इनको कहीं भी एडजस्ट कर सकते हो। नीचे रिवीजन में तीन की जगह पर किसी का चार करना हुआ, जहां ऊपर प्रेपरेशन टाइम जो आपको नजर आ रहा है फोर्टी एट डेज का, हो सकता है यहां पे आपको कुछ ना कुछ प्लस माइनस करना पड़े, वो जो आठ दिन रिजर्व पड़े हैं। अब कंक्लूजन ये निकला कि हमारे पास पढ़ने के लिए टेंथ फरवरी से लेकर ये ट्वेंटी नाइन्थ मार्च तक टोटल फोर्टी एट डेज अवेलेबल है, फोर्टी एट डेज का टाइम अवेलेबल है। अब डिटेल्ड में चलता हूं कि कैसे डिवीजन करनी है, लेकिन पहले ग्रुप वन ग्रुप टू का भी बता दूं। अब यहां पे जो मैंने लिया है सिस्टम, जो ग्रुप वन वाले बच्चे हैं उनके भी मैंने फर्स्ट मई के बाद का टाइम छोड़ दिया है। अब यहां पे देखो, सबसे पहली बात यह है कि मैंने जो ग्रुप वन वाले बच्चे हैं या सिर्फ ग्रुप टू वाले बच्चे हैं, पहली बात तो पर सब्जेक्ट उनको मैंने चार चार दिन की रिवीजन का टाइम अलॉट किया है और रिवीजन भी टू टाइम रखी है कि टू टाइम्स आप रिवीजन कर सकते हो। आप देख सकते हो कि थर्टीएथ मार्च ऑनवर्ड्स जिनका सिर्फ ग्रुप वन है, चार दिन पर सब्जेक्ट लगाकर आप पहले यहां पर फोर्टीन्थ अप्रैल तक चार दिन पर सब्जेक्ट लगाकर अपनी रिवीजन वन कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद फिर से आपकी रिवीजन टू स्टार्ट हो जाएगी। सेम ऐसे चार दिन पर सब्जेक्ट अगर आप फिफ्टींथ अप्रैल ऑनवर्ड्स अपनी सेकंड रिवीजन स्टार्ट करते हो तो थर्टीथ अप्रैल तक आपकी रिवीजन टू कंप्लीट हो जाएगी। सेम ऐसे ही अगर मैं सिर्फ ग्रुप टू वाले बच्चों की तरफ आ जाऊं तो मुझे पता है उनके पास अराउंड वन वीक एक्स्ट्रा होता है, तो मैंने आपका जो स्टडी टाइम है वो एट्थ मई तक का काउंट किया है। आपके पास दो रिवीजन्स हैं, आपकी रिवीजन को मैंने स्टार्ट किया है सेवन्थ अप्रैल को, कि सेवन्थ अप्रैल से लेकर हमारे पास अराउंड ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल तक फर्स्ट रिवीजन, उसके बाद ये आपकी सेकंड रिवीजन है। अगर किसी को भी कैलकुलेशन की कंफ्यूजन हुई वो दोबारा एक बार वीडियो को थोड़ा सा आगे पीछे करके देख लेना, सारी डेट वगैरह सारी आपको नजर आ जाएगी। अब it means conclusion क्या निकल रहा है, bothgroups वाले बच्चों के पास मेरे पास टाइम निकल के आया फोर्टी एट डेज पढ़ने वाला, आठ दिन आपके निकले हैं मेरे पास ग्रेस डेज और आपके ट्वेंटी फोर डेज मतलब थ्री डेज पर सब्जेक्ट रिवीजन का निकला है। ग्रुप वन वाले बच्चे फोर्टी एट डेज का टाइम निकला मेरे पास पढ़ने के लिए, उसके बाद सोलह दिन आपके फोर डेज पर सब्जेक्ट, सोलह दिन फर्स्ट रिवीजन, सोलह दिन सेकंड रिवीजन। सेम ऐसे ही हमारे पास जो ग्रुप टू वाले बच्चे हैं फिफ्टी सिक्स डेज मेरे पास निकले हैं आपके मेन पढ़ने के लिए, उसके बाद sixteen days first revision means four days per subject, then again sixteen days per subject आपकी सेकंड रिवीजन। यहां तक I think, I think आप सबको क्लैरिटी हो गई होगी। हमारा पढ़ने का time forty eight days bothgroups, forty eight days ग्रुप वन और 56 डेज ग्रुप टू। बाकी आपको रिवीजन की क्लैरिटी होगी। अब काम कैसे डिवाइड करना है, या मेरे से चाहते हो चैप्टर वाइज लॉट करके दूं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब मैंने लॉट करके देना है फिर कहना है कि सर चार दिन में इतना काम कैसे करेंगे। ये सारी इंफॉर्मेशन आपके सामने बिल्कुल क्लियर होने जा रही है। देखो जिनके bothgroups हैं, मैंने आपके 48 डेज निकाले हैं, मींस 48 डेज में आपने आठ सब्जेक्ट्स को तैयार करना है। बाद में कितना टाइम अवेलेबल हो रहा है अब आपको पता है ना, 48 डेज के बाद आठ दिन ग्रेस के हैं, फिर 24 डेज रिवीजन के हैं। अब जो आपके 48 डेज मैंने निकाले हैं, आप क्या कर सकते हो कि मान लो कोई बच्चा ये सोच रहा है कि मैं दो सब्जेक्ट अगर एट ए टाइम चलाऊं, दो सब्जेक्ट्स, तो it means 12 दिन, then again 12 days, again 12 days, again 12 days. 12-12 दिन के हिसाब से अगर आपके दो दो सब्जेक्ट चलें तो आप 48 डेज में अपने आठ सब्जेक्ट्स को कवर कर लोगे। It means अगर आपने 12 दिन में दो सब्जेक्ट चलाने हैं, अब उसको फर्दर डिवाइड करो कि 12 दिन को मैं जरा शॉर्ट पार्ट कर देता हूं। अगर मैं चार चार दिन का अपना स्लॉट बना लूं, चार चार दिन का, तो जो भी दो सब्जेक्ट्स आप पहले उठाओगे, मान लो फॉर एग्जांपल कोई बच्चा कहता है कि जी मैं पहले एसएफएम के साथ लॉ कर लेता हूं, बारह दिन लगाकर मान लो मैं पहले एसएफएम के साथ लॉ कर लेता हूं। It means आपने एसएफएम और लॉ के पहले चार दिन में कौन से चैप्टर्स करने हैं, नेक्स्ट चार दिन में कौन से चैप्टर्स करने हैं, अगेन नेक्स्ट चार दिन में कौन से चैप्टर्स करने हैं, बस क्लोज, आपके बारह दिन कवर, आपके दो सब्जेक्ट्स यहां तक कंप्लीट होने चाहिए। सेम ऐसे ही नेक्स्ट टू सब्जेक्ट्स बारह दिन चार चार दिन में डिवाइड कर लो अपने चैप्टर्स को। It means आप चैप्टर वाइज अपना टारगेट खुद सेट कर सकते हो। अब रही दूसरी बात, आते हैं जो हमारे ग्रुप वन वाले बच्चे हैं। देखो उनके पास भी मैंने आपको बताया, मैंने 48 डेज कंक्लूड किए हैं, उसके बाद आपके पास 16 16 डेज की दो रिवीजन्स हैं, है ना। तो ओवरऑल अगर 48 डेज का टाइम हम अपना प्रिपरेशन पर लगा रहे हैं, तो यहां पे भी अगर आप दो दो सब्जेक्ट्स करके चलते हो तो 48 डेज डिवाइडेड बाय टू मैंने कर दिया, 24 डेज आपके दो सब्जेक्ट, 24 डेज अगेन दो सब्जेक्ट, समझ गए ना। दो सब्जेक्ट्स के लिए 24 डेज, देन फिर से दो सब्जेक्ट्स के लिए 24 डेज। तो it means अगर आप दो सब्जेक्ट्स 24 डेज में करना चाह रहे हो तो उन दो सब्जेक्ट्स के आठ आठ दिन में चैप्टर डिवाइड कर लो कि पहले आठ दिन में ये चैप्टर, फिर अगले आठ दिन में ये चैप्टर, फिर अगले आठ दिन में ये चैप्टर, तो आपका आठ दिन का स्लॉट बन जाएगा। <coughs> और शॉर्ट करना चाहते हो चार चार दिन में इनको, मतलब फर्दर आठ को दो दो पार्ट में कर लो कि पहले चार दिन में ये चैप्टर करूंगा दोनों सब्जेक्ट्स के, नेक्स्ट चार दिन में ये चैप्टर करूंगा, ऐसे आप काम लॉट। नो डाउट मैं भी आपको ये करके दूंगा, लेकिन मुझे पता है काफी बच्चे ये भी कह रहे थे हमने खुद करना है, इसलिए सबसे पहले मैं आपके लिए ये चार्ट लेके आया हूं।
अब उसके बाद हमारे पास लास्ट रह जाते हैं जिनका सिर्फ ग्रुप टू है। तो आपके पास मैंने निकाला था 56 डेज का टाइम, देन 16-16 दिन की दो रिवीजन है, तो 56 डेज के टाइम्स के अकॉर्डिंगली आप दो सब्जेक्ट्स को 28 डेज, देन फिर से दो सब्जेक्ट्स को 28 डेज का टाइम अलॉट करोगे, ठीक है। तो 28 डेज को फर्दर मैंने डिवाइड कर दिया कि पहले 10 दिन में आप दो सब्जेक्ट्स के कौन से चैप्टर करोगे, फिर 9 दिन में कौन से करोगे, 9 दिन में कौन से करोगे। यहां पे आपने अपने दो सब्जेक्ट्स के चैप्टर्स नोट करने हैं, तो आपका जो प्लान है वो आपके पास इस हिसाब से रेडी हो जाएगा। इसके भी पार्ट करना चाहते हो तो आप इस हिसाब से चल सकते हो कि 28 डेज है ना, तो आप 4-4 या 5-5 दिन का अपना टारगेट सेट कर सकते हो कि पहले 4 दिन में मैंने दोनों सब्जेक्ट्स के ये चैप्टर करने हैं, नेक्स्ट 4 में ये करने हैं। उसके साथ थोड़ा सा ये हो जाता है कि 4 दिन का टारगेट अगर नहीं अचीव हो पाया, आपको पता चल जाता है कि मैं कितना स्लो चल रहा हूं। कहने को तो 10 दिन का रख लो, लेकिन 10 दिन पूरे होने के बाद आपको पता चलेगा कि यार मेरे तो ये 4 चैप्टर हो ही नहीं पाए जो अब आगे बढ़ रहे हैं। 4 दिन में आपको थोड़ा जल्दी पता चल जाएगा, आप अपने ऊपर ज्यादा प्रेशर लोगे काम करने का। तो इस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंगली जो मैंने आपको क्लैरिटी दी है, अगर आप खुद भी अपना काम चैप्टर वाइज लॉट करना चाहते हो तो भी ठीक है, अगर आप मेरे से चाहते हो तो देखो जी डेज तो इतने ही मिलेंगे, मेरे को चाहते हो तो मैं लॉट कर दूंगा, लेकिन उसके लिए जितने ज्यादा बच्चे मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बोलेंगे उस हिसाब से मैं उतनी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन फिर उतने बच्चों के लिए डालूंगा। अगर आपको लगता है कि नहीं जी कि हम खुद करना चाहते हैं तो भी मुझे बताना, तो उस हिसाब से फिर हम आगे बढ़ते हैं। मेरा तो काम है जो आप बोलोगे मैंने करते जाना है, क्योंकि हमने इस बार पास होके दिखाना है। तो आई होप आप सभी को काफी क्लैरिटी हुई होगी। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, क्योंकि ना वीडियो की थोड़ी रीच बढ़ती है, ज्यादा बच्चों तक फिर वो यूट्यूब आगे वीडियो को रेफर करता है। बाकी मर्जी तो सारी आपकी होती है। चलिए दोबारा मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में सुबह 7 बजे। All the best, thank you so much.